सो हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। तो गाइस फाइनली हम लोग वापस आ चुके हैं बहुत दिनों बाद, और भाई आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Shirou versus Hayato plus Moco के बारे में। यानी कि अगर आपको Shirou यूज़ करना है तो कहाँ कहाँ पे यूज़ करना चाहिए, क्यों यूज़ करना चाहिए, और अगर आपको हयातो प्लस मोको यूज़ करना है तो क्यों यूज़ करना चाहिए और कहाँ कहाँ पे यूज़ करना चाहिए। सभी के सभी जो डाउट्स है वो आज के इस वीडियो के अंदर आपका मैं क्लियर कर दूंगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। सो गाइस मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं white spirit gaming YouTube channel. तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारे गेम का जो न्यू कैरेक्टर है Shirou, उसका जो एबिलिटी है वो ऑलमोस्ट हयातो और मोको से मिलता जुलता है। और भाई आपका जो मोको है, हयातो है और जो Shirou है, ये तीनों ही कैरेक्टर आप लोगों को बिल्कुल फ्री में देखने को मिला है। तो ऑलमोस्ट सभी के पास ये जो कैरेक्टर्स है वो होंगे ही। तो भाई सबके मन में कहीं ना कहीं ये डाउट होगा कि हमें Shirou यूज़ करना चाहिए या फिर हयातो प्लस मोको का एबिलिटी यूज़ करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आपके मन में भी कोई सा भी डाउट है इस टॉपिक के रिगार्डिंग तो इस वीडियो को यार एंड तक ज़रूर देखना, बिल्कुल भी एक भी पार्ट इस वीडियो का मिस मत करना। लेकिन उससे पहले भाई क्या कर रहे हो यार, वीडियो को देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, तो भाई ऐसा क्यों करते हो? वीडियो को लाइक करो यार और चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, जिससे भाई आपके भाई का मोटिवेशन बढ़े और जितने जल्दी हो सके भाई हमारा टेन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवा दो। टेन के पे मैं सोच रहा हूँ क्यू एन ए करूँ, तो अगर आप बोलेंगे और टेन के करवा देंगे तो क्यू एन ए भाई बहुत जल्दी आ जाएगा। अब खैर भाई ये अलग बात है, लेकिन भाई आज के इस वीडियो के अंदर हम जो मेन टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं वो है कि गाइस आपको Shirou यूज़ करना चाहिए या फिर हयातो प्लस मोको की एबिलिटी यूज़ करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको मैं इन तीनों का जो एबिलिटी है वो सही से समझा देता हूँ। उसके बाद आपको बताऊंगा कि भाई कौन सा कैरेक्टर आपको कहाँ पे यूज़ करना चाहिए और कैसे कैसे यूज़ करना चाहिए, पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो एक भी पार्ट स्किप मत करना। तो भाई लोग सबसे पहली बात कि हमारे पास जो तीनों ही कैरेक्टर है हयातो, मोको और Shirou, ये तीनों के ही तीनों का जो Skill है वो हमारा पैसिव Skill है, यानी कि आप किसी भी के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ALOK के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, के के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, क्रोनो के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, इन तीनों के ही स्किल्स को, ठीक है। अब गाइस अगर हम बात करें सबसे पहले मोको की एबिलिटी के बारे में, तो अगर आप मोको की Skill को यूज़ करेंगे और आप किसी एनिमी को डैमेज देंगे तो वो फाइव सेकंड्स के लिए उसका जो लोकेशन है वो रिवील हो जाएगा और जिसको आप भी देख पाएंगे और आपका टीममेट भी देख पाएगा। तो ये आपका जो मोको का Skill है वो कुछ ऐसा काम करता है। और अब अगर मैं बात करूँ हयातो की, तो भाई हयातो का जो Skill है वो कुछ ऐसा काम करता है कि अगर आपका हेल्थ दस परसेंट से कम होता है और उसके बाद अगर आप अपने एनिमी को डैमेज देते हैं तो भाई उसका जो आर्मर पेनिट्रेशन है वो दस परसेंट से इंक्रीज हो जाता है। फॉर एन एग्जाम्पल कि भाई आपका दो सौ का हेल्थ है और आपके एनिमी ने आपको डैमेज दिया और आपका जो हेल्थ है वो दस परसेंट से कम हो गया, यानी कि आपका जो हेल्थ है वो एक सौ अस्सी या फिर उससे कम है, तो उसके बाद अगर आप अपने एनिमी को डैमेज देंगे तो आपका जो आर्मर पेनिट्रेशन है वो दस परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा। तो भाई यहाँ तक आपने जान लिया कि भाई जो हयातो का और मोको का Skill है वो कैसे काम करता है। अब मैं बात करूंगा भाई हमारे न्यू कैरेक्टर Shirou के बारे में। तो भाई इसका जो Skill है ना वो इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन टाइप का है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है, तो उसको ध्यान से समझना। तो बेसिकली गाइस Shirou के अंदर आपको दो एबिलिटीज मिलता है। सबसे पहली एबिलिटी कि अगर अस्सी मीटर के अंदर कोई भी एनिमी आपको डैमेज देता है तो भाई सिक्स सेकंड्स के लिए वो जो एनिमी है वो मार्क हो जाएगा, उसके ऊपर एक एरो आ जाएगा और ये चीज़ सिर्फ आपको दिखेगा, आपके टीममेट को नहीं दिखेगा। अब उसके बाद जब आप अपने एनिमी को फर्स्ट एमओ फायर करेंगे तो भाई उसका जो आर्मर पेनिट्रेशन है वो 100% इंक्रीज हो जाएगा। और इसका जो कूल डाउन टाइम है, यानी कि जो आर्मर पेनिट्रेशन का कूल डाउन टाइम है वो है गाइस 20 सेकंड। तो 20 सेकंड के बाद अगर आप दोबारा अपने एनिमी को फायर करेंगे तो दोबारा से उसका जो आर्मर पेनिट्रेशन है वो 100% से इंक्रीज हो जाएगा। तो भाई यहाँ तक आपने जान लिया कि भाई जो हमारा Shirou का Skill है वो क्या है और कैसे काम करता है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे नो डाउट जो Shirou का Skill है वो काफ़ी ओपी है, 100% आर्मर पेनिट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन भाई जो Shirou का पहली एबिलिटी है ना, 80 मीटर के अंदर कोई भी एनिमी अगर आपको डैमेज देता है तो वो मार्क हो जाएगा। तो भाई सबसे पहली बात कि 80 मीटर के अंदर अगर कोई भी एनिमी आपके सामने होगा तो आपको दिख जाएगा। अब बाई चांस वो एनिमी आपके पीछे है या फिर उसके पास साइलेंसर है तो ये एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा काम की होगी। लेकिन भाई अगर आपका एनिमी आपके सामने है तो भाई ये एबिलिटी कोई काम की नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि भाई वो जो एनिमी मार्क होगा वो सिर्फ आपको दिखेगा, आपके टीममेट को नहीं दिखेगा। तो भाई ये भी एक इस कैरेक्टर का ड्रॉबैक है। लेकिन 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 भाई इसका जो कैरेक्टर Skill है ना, अगर आप उसको सोलो में यूज़ करेंगे ना तो आपको भाई सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इसके कैरेक्टर Skill का, क्योंकि भाई आपको सोलो के अंदर बहुत सारे बंदे मिलेंगे जो साइलेंसर लगा के फायर करते हैं। तो भाई वहाँ पे अगर आपका एनिमी साइलेंसर लगा के आपको फायर कर रहा है और वो 80 मीटर के अंदर है तो आप उसको काफ़ी ईजिली स्पॉट कर लेंगे और आप अगर उसको डैमेज देंगे तो भाई आपका जो आर्मर पेनिट्रेशन है वो 100% इंक्रीज हो जाएगा, जिससे आप अपने एनिमी को बहुत ही ईजिली मार पाएंगे। लेकिन अगर आप डुओ या फिर स्क्वाड खेल रहे हैं तो भाई वहाँ पे मैं आपको रेफर करूँगा कि आप moco और HAYATO के Skill को यूज़ करो, क्योंकि भाई वो भी काफ़ी बढ़िया Skill है। और moco का जो Skill है ना वो सबसे बढ़िया इसलिए क्योंकि भाई आप अगर किसी एनिमी को फायर करते हैं तो उसका जो लोकेशन है वो आपके पूरे टीममेट को दिखता है। तो इसलिए अगर आप स्क्वाड में खेलते हैं तो moco के Skill आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन अगर आप सोलो में खेलते हैं, सोलो में रैंक पुश करते हैं, सोलो में टूर्नामेंट्स खेलते हैं, तो आपके लिए ये जो Shirou का कैरेक्टर Skill है ये माइंड ब्लोइंग है, आप इसको ज़रूर यूज़ करना। बाकी हाँ गाइस, अगर आप चाहे तो HAYATO के Skill को रिप्लेस करके Shirou का Skill यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि भाई इसका जो आर्मर पेनिट्रेशन है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। 100% आर्मर पेनिट्रेशन अगर आप किसी को देते हैं तो भाई उस एनिमी को मारना काफ़ी ईजी हो जाएगा आपके लिए भी और आपके टीममेट्स के लिए भी। तो आप उसको सोलो, डुओ, स्क्वाड में हर एक जगह यूज़ कर सकते हैं। तो येस, अगर आप चाहे तो HAYATO की जगह आप इसके Skill को यानी कि Shirou के Skill को यूज़ कर सकते हैं। तो कुल मिला के गाइस जो हमारा कंक्लूजन है वो ये है कि जो Shirou का फर्स्ट Skill है ना, जो एनिमी स्पॉट करने वाला है, वो मुझे उतना इंप्रेसिव नहीं लगा। उसकी जगह आप moco को प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन जो सेकंड Skill है ना आर्मर पेनिट्रेशन का, वो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा। तो इसलिए मैंने कहा कि आप HAYATO की जगह इसके Skill को रिप्लेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप डुओ और स्क्वाड खेल रहे हैं तो moco के Skill को भी आप यूज़ कर लेना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बाकी I think भाई आपके सभी के सभी जो डाउट्स थे वो इस वीडियो के अंदर क्लियर हो चुका है। अगर स्टिल कोई डाउट है तो भाई आप मुझे इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हैं या फिर नीचे कमेंट कर सकते हैं। कमेंट कर भाई रिप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करेंगे तो आपको मैं वहाँ पे रिप्लाई ज़रूर करूँगा। आपको जो Insta handle है वो डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप हमें फॉलो करके डीएम कर सकते हैं। बाकी अगर कोई भी डाउट्स हैं तो आपको मैं सॉल्यूशन दे दूंगा।
बस यार बाकी आज के इस वीडियो के अंदर इतना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर आप चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ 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 भाई चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर देना हमारे ऐसे वीडियोस को आगे भी देखते रहने के लिए।